नमस्कार दोस्तों, मैं नीरज, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज इस यूट्यूब चैनल के माध्यम से 50 अति महत्वपूर्ण प्रश्न लेके आए हैं, जिसमें आपको ऑल इंडिया जीके एमसीक्यू होने वाला है। सभी की किताबों के निचोड़ कर लाया गया है। साइंस, हिस्ट्री, ज्योग्राफी और पॉलिटी के क्वेश्चंस इसमें होने वाले हैं। इसमें आपको सभी एग्जामों के लिए यह वीडियो कारगर होंगे और इसमें इतने अच्छे अच्छे लेवल के, हाई लेवल के, टॉप लेवल के क्वेश्चंस डाले गए हैं। तो चलिए शुरू करते हैं क्वेश्चन से।
पहला क्वेश्चन है, टिम पिक को निम्नलिखित में से किस रूप में जाना जाता है? तो ये जाना जाता है अंतरिक्ष यात्री के रूप में। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से को निम्नलिखित में से एक को नया नाम कल्पना वन दिया गया है, तो नया नाम कल्पना वन दिया गया है मेटसेट को। अगला क्वेश्चन है, दिए गए चित्र आरेख में कौन सा आरेख अंतरिक्ष में तुल्यकारी उपग्रह के पथ के पथ का अधिकतम सही निरूपण करता है? तुल्यकारी उपग्रह के पथ का तो अधिकतम निरूपित करता है, तो ये करता है ऑप्शन नंबर ए, सीधा गोला। अगला क्वेश्चन है, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन के अध्यक्ष हैं, तो ये अध्यक्ष हैं जी माधवन नायर। अगला क्वेश्चन यहाँ पे कथन और कारण है। कथन है कि भारत के टेलीकम्युनिकेशन को उपग्रह से जोड़ दिया गया है और कारण है भारत स्टार वार की तैयारी कर रहा है, यानी स्टार वार की तैयारी कर रहा है। इसमें से सही हो जाएगा ऑप्शन ए सही हो जाएगा, कथन सही हो जाएगा पर कारण गलत हो जाएगा, आर गलत हो जाएगा, यानी कथन सही है पर कारण गलत है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा आवृत्ति बैंड इनसेट या जीसेट उपग्रह संचार हेतु उपयोग में नहीं है? तो उपयोग में नहीं है एमएफ। अगला क्वेश्चन है, भारतीय उपग्रह श्रृंखला जो दूरसंचार तंत्र के लिए उपयोग में लाई जा रही है वह कौन सा है? तो वह है इनसेट। अगला क्वेश्चन है, अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में भारत ने उन्नीस सौ चौरानवे की अवधि में अपनी इस दक्षता को प्रदर्शित कर दिया है, वह है तो वह दक्षता है तुल्यकालिक उपग्रह प्रक्षेपित कर सकता है। अगला क्वेश्चन है, P S L V C सैंतीस के द्वारा एक ही उड़ान में पंद्रह फरवरी 2017 को सफलतापूर्वक कितने उपग्रह प्रमोचित किए गए? तो ये किए गए थे एक सौ चार उपग्रह। अगला क्वेश्चन है, एप्पल उपग्रह को प्रक्षेपित किया गया था, तो एप्पल उपग्रह को प्रक्षेपित कोरू यानी फ्रेंच गुआना से किया गया था। अगला क्वेश्चन है, पृथ्वीराज रासो के लेखक है, तो ये लेखक है चंद चंद बरदाई चंदर बरदाई।
अगला क्वेश्चन है, पृथ्वीराज विजय का लेखक कौन है? तो पृथ्वीराज विजय विजय के लेखक जयानक है, जयानक। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा एक सुमिलित नहीं है, गलत है? तो गलत हो जाएगा अब्दुल रहमान हमीर रासो, ये गलत हो जाएगा। बाकी चंदरबाई, चंदरदाई पृथ्वीराज रासो सही होगा, जगनिक अल्लाह खंड भी सही होगा और नरपति नाला बिसल देव रासो भी सही होगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित राजपूत वंशों में से किसने आठवीं शताब्दी में दिल्ली यानी दिल्ली शहर की स्थापना की थी? तो ये की थी तोमर वंश ने। अगला क्वेश्चन है, पुंड्रवर्धन भुक्त मुक्ति यानी भुक्ति अवस्थित है, पुंड्रवर्धन भुक्ति अवस्थित है, तो ये अवस्थित है उत्तर बंगाल में। अगला क्वेश्चन है, पाल वंश का संस्थापक कौन था? तो पाल वंश का संस्थापक गोपाल हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, उदंतपुरी शिक्षा केंद्र निम्न से किस राज्य में अवस्थित था? तो ये अवस्थित था बिहार में। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने सोमपुर महाविहार का निर्माण करवाया था? तो सोमपुर महाविहार का निर्माण धर्मपाल करवाया था। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन विक्रमशिला विश्वविद्यालय के संस्थापक थे? तो धर्मपाल थे। अगला क्वेश्चन है, विक्रमशिला विश्वविद्यालय इनमें से आज के किस राज्य में अवस्थित है? तो ये अवस्थित है बिहार में। अगला क्वेश्चन है, संसद में शून्यकाल का समय है, तो शून्यकाल का समय हो जाएगा ग्यारह बजे से दोपहर बारह बजे तक और दोपहर बारह बजे से एक बजे तक, दोपहर के एक बजे तक होता है। यानी लोकसभा का बारह बजे से एक बजे तक और राज्यसभा का बारह से बारह, लोकसभा का ग्यारह से बारह और राज्यसभा का बारह से एक होता है शून्यकाल। अगला क्वेश्चन है, लोकसभा में किसी विधेयक पर आम बहस निम्नलिखित में से किस स्तर पर होती है? तो यह होती है द्वितीय वाचन में। अगला क्वेश्चन है, जब संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक में कोई विधेयक निर्विष्ट रेफर किया जाता है तो इसे किसके द्वारा पारित किया जाना होता है? तो इसे पारित किया जाना होता है उपस्थित तथा मत देने वाले सदस्यों का साधारण बहुमत के साथ। अगला क्वेश्चन है, यदि राष्ट्रपति ने संसद के संयुक्त सत्र के लिए अधिसूचना जारी कर दी और इस बीच लोकसभा विघटित हो जाए तो क्या होगा? तो ये होगा संयुक्त सत्र यथा समय आहूत होगा। अगला क्वेश्चन है, निम्न कथनों पर विचार कीजिए, यानी इनमें से कौन से कथन सही है ये बताना है। तो तीनों कथन सही होगा। ऑप्शन ए में है कि ऑप्शन नहीं, मतलब ये पहला है कि भारत में संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक अनुच्छेद 108 में संस्वीकृत है, ये सही हो जाएगा। और दूसरा भी सही होगा कि लोकसभा तथा राज्यसभा की प्रथम संयुक्त बैठक वर्ष 1961 में हुआ था। और तीसरा भी सही होगा कि भारतीय संसद के दोनों सदनों की दूरी संयुक्त बैठक बैंक सेवा आयोग निरसन बिल को पारित करने के लिए हुई थी। तीनों सही होगा, एक, दो और तीन।
अगला क्वेश्चन है, संसद के दोनों सदनों का संयुक्त अधिवेशन आयोजित होता है। तो यह आयोजित होता है, इसमें से ऑप्शन में केवल चार होगा कि एक ऐसे विधेयक पर विचार करने और उसे पारित करने के लिए जिस पर दोनों सदनों में मतभेद हो, केवल चार सही होगा। अगला क्वेश्चन है, कोई कानून विधेयक संसद के किस पटल पर रखा जा सकता है? तो ये रखा जा सकता है दोनों सदनों में सदस्य संसद के एक पटल पर, दोनों सदनों में संसद के एक पटल पर रखा जा सकता है कोई भी विधेयक। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही है? तो सही हो जाएगा केवल दो, यानी राज्यसभा में लंबित कोई विधेयक जिसे लोकसभा ने पारित नहीं किया है, लोकसभा के विघटन पर व्युत्पन्न नहीं होगा, ये सही हो जाएगा केवल दो। अगला क्वेश्चन है, संविधान के किस प्रावधान में कहा गया है कि विधि के प्राधिकार के बिना न तो कोई कर लगाया जा सकता है और न ही एकत्रित किया जा सकता है? तो ये अनुच्छेद है, अनुच्छेद दो सौ पैंसठ के तहत कोई भी संसद के बिना परमिशन के कोई टैक्स ले नहीं सकता या फिर एकत्रित नहीं कर सकता या लगा नहीं सकता। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक व्यय भारत की संचित निधि पर आधारित नहीं है? तो व्यय है भारत के उपराष्ट्रपति का वेतन तथा भत्ते। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा सही सम्मिलित है? तो सही सम्मिलित हो जाएगा हरे पौधे पारिस्थितिकी तंत्र, सही होगा। अगला क्वेश्चन है, परितंत्र में खाद्य श्रृंखलाओं के संदर्भ में निम्नलिखित में से किस प्रकार के जीव अपघटक जीव कहलाता है? तो ये कहलाता है कवक और जीवाणु, दो और तीन कहलाता है। अगला क्वेश्चन है, किसी भी पर, किसी भी पारिस्थितिकी तंत्र में ऊर्जा का पिरामिड होता है, तो ये होता है हमेशा सीधा। अगला क्वेश्चन है, एक पारिस्थितिक तंत्र में ऊर्जा की मात्रा एक पोषण स्तर से अन्य स्तर में स्थानांतरण के पश्चात क्या होता है? तो ये होता है घटती है। अगला क्वेश्चन है, जैव वानिकी के संबंध में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही है? तो जैव वानिकी के संबंध में दो और तीन सही होगा, यानी यह पारिस्थितिकी का पर्याय है, यानी सिनोनिम है। और तीसरा भी सही होगा कि यह प्राकृतिक तंत्रों के मूल पर बल देता है जो मानव तंत्रों को प्रभावित करते हैं। दो और तीन सही होगा। अगला क्वेश्चन है, पारिस्थितिक तंत्र में तत्वों के चक्रण को क्या कहते हैं? तो ये कहते हैं जैव भू रासायनिक चक्र। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित जैव भू रासायनिक चक्रों में से किसमें चट्टानों के अपक्षय चक्र में प्रवेश करने वाले पोषक तत्वों के निर्मुक्त होने का मुख्य स्रोत है? तो स्रोत है फास्फोरस चक्र। अगला क्वेश्चन है, समुदायों का वर्णक्रम जो क्रमशः एक निश्चित स्थान पर बदलता है कहलाता है, तो ये कहलाता है शियर। अगला क्वेश्चन है, पारिस्थितिकी अस्थायी मितव्ययिता यह किस आंदोलन का नारा है? तो यह नारा है चिपको आंदोलन का।
अगला क्वेश्चन है, पारिस्थितिकीय पदछाप के माप की इकाई है, तो ये इकाई है भूमंडलीय हेक्टेयर की। अगला क्वेश्चन है, करनाल बंट एक बीमारी है, तो ये बीमारी है गेहूं की। अगला क्वेश्चन है, मैक्रोनी गेहूं का वनस्पतिक नाम है, तो ये नाम है ट्रिटिकम ड्यूरम की। अगला क्वेश्चन है, धान की उत्पत्ति हुई, तो धान की उत्पत्ति दक्षिण पूर्व एशिया में हुई थी। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित फसलों पर विचार कीजिए, इन, इनमें से कौन सी खरीफ की फसल है? तो खरीफ की फसल हो जाएगी कपास, मूंगफली और धान हो जाएगा, गेहूं नहीं होता है खरीफ की फसल। एक, दो और तीन हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, चावल की खेती के लिए आर्द्रता जलवायु परिस्थितियां हैं, तो यह परिस्थितियां होती है सौ सेंटीमीटर से ऊपर का वर्षा और पच्चीस डिग्री सेल्सियस से ऊपर तापमान होना चाहिए। अगला क्वेश्चन है, भारत में निम्नलिखित में से किस फसल के अंतर्गत सर्वाधिक क्षेत्रफल है? तो धान का सर्वाधिक भारत में जमीनें हैं जिस पर धान की खेती की जा सकती है। अगला क्वेश्चन है, भारत में चावल की खेती के अंतर्गत सर्वाधिक क्षेत्र पाया जाता है, तो ये पाया जाता है उत्तर प्रदेश में। अगला क्वेश्चन है, भारत के चावल के कटोरे क्षेत्र का नाम बताएं, तो ये नाम है कृष्णा गोदावरी डेल्टा क्षेत्र। अगला क्वेश्चन है, बरानी द्वीप किस फसल की किस्म है? तो बरानी द्वीप धान की फसल की किस्म है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी बासमती चावल की संकर प्रजाति है? तो बासमती चावल की संकर प्रजाति पूसा आर एच टेन है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे क्वेश्चन समाप्त होता है। आपको क्वेश्चन कैसा लगा कमेंट करके बताइए। अभी तक हमारे चैनल को subscribe नहीं किए हैं तो चैनल को subscribe कर लीजिए। मिलते हैं फिर अगले वीडियो में।